नमस्कार मित्रो जैमातादी मैं बताने जा रही हूँ अगर आप गर्मी बीजन पड़ रही है तो अगर आप बेल का शर्वत पीते हैं तो उसके मैं पाँच फायदे बता रही हूँ बेल के शर्वत पीने के पिछले एक सकता में जिस कदर गर्मी बड़ी है मित्रो उससे आम जन जीवन बहुती अस्तवेस्थ हो गया है लोग इस गर्मी में इस सड़ी गर्मी में रहात पाने के लिए तरह तरह के उपाये अपना रहे हैं कोई नीबू पानी पी रहा है तो कोई लस्ती का सारा ले रहा है लेकिन मित्रो बेल का शर्वत एक ऐसा पे है जो न सरफ कई और शद्दिय गुडों से भरपूर है बलकि गर्मी के लिए अमरत के समान है बेल का शर्वत आम तोर पर गर्मी में ही मिलता है क्योंकि बेल का फल गर्मी में ही पकता है गुडों से भरपूर है बेल मित्रो य ये गर्मियों में ही होता है इसका शर्वत आप पीजिए बाहर से कठोर और अंदर से बहुती सौफ्ट गूदे वाला ये फल का इस्तमाल पेड़ से तूटने के कई दिन बाद तक भी किया जा सकता है अगार आप इसको फ्रेज में रख लीजे तो कही दिन आप इस्तमाल कर स लगते हैं चोट चुट चुट आपको शर्वत बनाना है चोटा ऐसा करिए फिर उसको आप छल्नी में च्छान लीजे पानी डल डलके और शर्वत बना लीजे इसका इसमें प्रोटीन बीटा के रोटीन थाइमीन राई बोफ लोवीन और बिटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है बेल के शर्वत में इतना सारी चीजे ती खुबिया हैं कि इसमें प्रोटीन है पीटा क्रोटीन है थाइमीन है राई बोफ लोवीन है यह सब हैं इत्ते गुड़ हैं तो यह बहुत हमारे जो अंदर शैल्स बनते हैं उनको बहुत पाइदेमंद पुचाता ह बेल के शर्वत के फाइदे गर्मी में भीतर से देता है ठंड़क दिल को सेहत में रखने में बददगार ये जो है बहुत ही मददगार होता है बताया जा रहा है कि बेल का शर्वत त्यार करने में बाद उसमें कुछ भूंदे घी की डाल कर अगर हो जाना आप रोज पिए र बीमारियां से बचा होता है बेल का शर्वत गर्मी के दिन बहुत ही फाइदे मंद होता है भारी गर्मी के अलावा जाएसे इससे पेट की गर्मी भी दूर होती है façon चाले और ऐसे डीटी में भी रहात मिलती है बेल का शर्वत लू से बचाने के साथ यह हमें बहुत सी चीजों में फायदे मन्द जैसे हमें जाड़े में बाजरा फायदे मन्द होता है उसी तरह के से गर्मियों में यह बेल जो होता है वो हमारे को थंड़ा परदान करता है और ये मित्रों में लू से बचाता है जो गरम-गरम हवाय चलती है जब आप जाते हैं आफिस वगेरा या कुछ काम के लिए जा रहे हैं तो गरम-गरम हवाय हैं वो चलती हैं तो वो जो है उससे ये जो है बचाता है और क्या है कि खून साफ करता है बेल के शरबत का सेवन र कुछ बुंदे शहत की डाल कर नीमित रूप से कुछ दिन तक ले तो आपका खून साफ हो जाएगा जो खून में गंदगी है अगर आप इसमें टोड़ा चा शहत डाल ले घरम गुर्मरे पानी में करके तो यह आपके रत्त को भी साफ कर देता है और यह दस्त और डारिया मे फादे मंद है अभी वेद में बेल के शर्बत को आप फादे मंद माना गया है बेल को आप चीनी के साथ घोल कर भी बना सकते हैं और थोड़े से बरब भी दा सकते हैं और यह जो है आपकी कप जिससे भी बहुत रहात देता है बेल के रस पीने से पेड़ की समस्याएं जो ह होती है वो दूर होती है और आराम मिलता है तो यह इसके फाइदे हैं बेल के अंगनीत फाइदे हैं जो मैंने आपको बताएं मित्रो धन्यवाद आशाय कि आप मेरी जानकारी से लाब उठाएंगे धन्यवाद मित्रो मेरे चनल को सब्सक्राइब जरूर करें